तो गाईज, वेट खतम हो गया है, Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G की Unboxing में आप लोग को दिखाने वाला हूँ, अब यहाँ पर S Pen बना हुआ है, इस Bronze कलर के अंदर और बहुती कूल दिख रहा है, in fact जो boxy quality है काफी जादा premium है, तो यहाँ ही से premium experience हो जाता है, तो मैं लिड हटाता हूँ, और हमें ज थोड़ी बहुत documentation ही देखने हो, मिलते हैं कि Quick Start Guide होती है, और बाकी इस box के अंदर हमें कुछ भी नहीं देखने को मिलता हूँ, इस वाले पार्ट को मैं यहाँ पर रख देता हूँ, और वापिस इसके उपर आते है, फोन के उपर, तो मैं इसको यहाँ से slide करता हूँ, और यह कुछ ऐसा दिखता है, Note 20 Ultra 5G, आप लोग मेरो कमेंट्स में जरूरू बताना है कि आप लोग को एक कलर कैसा लगाया, और इसके लिए एक लाइक तो बनता है, मेरे साफ से यह आज तक का बेस्ट डिजाइन वाला फोन है, नीचे की साइट में आप लोग को दिखा देता यह जो है हमें data cable देखने को मिलती है, जो कि type C to type C है, और इस side हम लोगों को air phones देखने को मिल जाते है, और यह air phones AKG branding वाले हैं, और यह काफी ज़ाधा अच्छे sound करते हैं, तो यह भी एक premium टच रहता है, और यहाँ पर जो हमें type C वाले यह air phones है, तो इन सब चीजों को मैं side पर रखता हूं और फोन के ऊपर आजाते हैं और भाई सीरियसली सैमसंग ने इस बार किल कर दिया है यह जो मैट फिनिश है यह जिसका कोई कॉंपेटिशन नहीं है इसको इक बर एस पन निकाल के देखते क्योंकि इस बर इस लेफ्ट साइड में एस पैने इसका तो यह भी काफी शाइनी है और काफी सॉलिड बिल्ड क्वाल्टी के साथ आता है और बहुत ही पावरफुल चीज़ आ रही है मैं अब वेट नहीं हो र अब मैं आप लोग को अन्बॉक्स पीरेंस तो दिखाई चोका हूं क्योंकि पहले मेरे बास बॉक्स नहीं आया था इस फोन का अब मैं आप लोग को सब कुछ दीटेल में बताने वाला हूं धंग से यूस करने के बाद कि एक्चली में फोन है कैसा इसको ना रिव्यू नह समझना आप इसको सेकंड इंप्रेशन टाइप समझ लोग कि अभी सर्फ मुझे चार दिन वाए इस फोन को यूस करते हूँए अभी थोड़ा दिन मेरे को और चेहिए क्योंकि एक फ्लैक्शिफ फोन है इसकी टेस्टिंग थोड़ी सी लंबी चलती है लेकिन मैं आप इनके आसपास हमें एक गोल्डन कलर का पूरा ग्लॉसी फिनिश जेकनी को मिल जाती है जैसे इसे इसकी प्रीमनस कुछ जादा ही बढ़ा रहा है और प्रीमनस इंटू 100 करता है वो है इसके बैक पैनल ऐसे कर्व होना आपको मैं कोशिश करता हूँ कैमरे पे दिखाने की पूरा बैक पैनल भी कर्व होता है और सामने से डिस्प्ले भी कर्व होती है तो यह पूरा एक राउंडेड फील देता है बाकी यह जो हमारे पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर से है वो राइट साइड में दे दिये अगर बाद करूँ तो सामसंग को बहुत बार फीडबेक दे चुका हूं अब यहाँ पर सिम ट्रे ओ आप प्लास्टिक की देखने हो मिलती है तो अगर आप दो सिम लगाते हो और जैसी सिम ट्रे को वापिस डालते हो फोन के अंदर तो वह बहुती जोलती रहती है तेडि म स्पीकर्स है बहुत ही अल्टीमेट साउंड करते है डॉल्बी एटमॉस भी सपोर्ट हमें देखने हो मिल जाता है ट्रस्ट मी गाइस बहुत ही जादा एकुरेट साउंड करते है और टाइप सी पोर्ट तो भाई ओविसली इंपोर्टेंट है और मैं आप लोगों को बताने कि पोजीशन है वो लेफ्ट साइड में देखने को मिलती है इस फ्रेम के अब एना मेरको थोड़ी सी दिक्कत हुई इस साइड से इस एस एस पैन को निकालने में क्या हो सकता है कि मेरी पुरानी आदत है कि क्योंकि जातर नोट सीरीस के अंदर जो एस पैन होते थे वो प्रसॉनिक फिंगर्पिंट स्कैनर है कावी सालों से चल रहा है बट वो इतना फास नहीं था पूरा एक सेकिंड लेता ही था खुलने में बट इसकी खास बात यह थी कि अगर आपके हाथ में बिल्कुल गीले भी होते थे यह कुछ भी रहता था यह बहुत असानी से खुल एक खास बात है इसके अंदर और वाइबरेशन मोटर तो बहुत जादा इंप्रूफ कर दी है तू गुड वाइबरेशन मोटर है अब एक और चीज इसकी बहुत अच्छी है स्ट्वंटे प्लस से वह इसका मतलब डिस्पले क्योंकि जिसकी कलर्स है और जो इसकी कर्व डि को मिली जाता है और जिसका रीफ्रेश रेट है ना 120 हर्ट्स का अब यहां पर एक फंक्शनलिटी जो एड करी है जो कि मेरे साफ सूपर बेनिफिट दे रही है इस फोन को वह है एड़ेटिव रीफ्रेश रेट अब वह बहुत ही स्मार्टली स्विच कर देता है कि आपके म अगर आपको पंची कलर्स नहीं पसंत हो हमें बहुत ही तरह तरह की सेटिंग्स देखने को मिल जाती है और ऑल्वेज ओन के तो खुदी एक अलग बेनिफिट है वह टाइम नोटिफिकेशन आटोमेटिकली आना यह तो बिल्कुल अच्छे बेनिफिट्स रहती है और अग चीज ज़रूर फील की है क्योंकि फोन काफी जादा बड़ा है और मैंने नीचे नेविगेशन बार नहीं ओन करक्खा जैसे स्वाइब करने में उपर की साइड जो होम स्क्रीन आजएगी और अगर आप रीसेंट एप खोलना चाहते हो तो थोड़ी दिर उपर की तरफ बाकी मैं आप लोग को बता रहता हूं कि अल्टीमेट तरीके से हाँ पर बेजल्स खतम कर दिये सैमसंग ने भतानी कैसे और वो जो हमें पंचोल कैमरा देखने मिलता है इंफिनिटी ओ डिजाइन यह तो ऑटमेटिकली है ही बहुत अच्छा यार यह तो मतलब हर एक फोन म है तो कैमरा इसका इंडस्ट्री लीडिंग है अगर हमें आप लोग को फोटोस दिखाऊं एक बार देखो इसकी डेलाइट शोट्स हर टाइम जो है एकुरेट कलर्स और बिल्कुल सई अमाउंट की सेचुरेशन शार्पनेस मतलब कि अगर मैं आपको human subject की फोटोस चैडोस तो यह बहुत ही अच्छे से कट कर लेता है आर्टिविशल में तो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है और लो लाइट में तो exceptionally मतलब बहुत ही जाद अच्छा परफॉर्म कर रहा है मैंने एक चीज नोटिस किया है नाइट सकेप से अगर आप फोटो कीचते हो तो वो और भी जादा इंप्रूव हो गया है और वो तो मतलब ऐसे से डिटेल आप लोग को आगे लाके देदेगा क्योंकि शटर स्पीड टोड़ी सी बढ़ जाती है तो यह सही रहता है तो लो लाइट भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है और इतना ही नहीं अगर म अच्छी बना सकता है बस महनत करनी पड़ती है उस कैमरे के उपर जैसे कि मैं आप लोग को फोटो दिखाए रहा हूं अब मेरे साब से मुझे लगता कि किसी भी तरीके से फोटो बुरी है और मेरे साब से जूम भी करने में बीज़ों डीटेल बिलकुल रहती है मेरे को अ दिखाता हूं काफी मतलब स्क्रीन में जिटरी सी फीलिंग आ रही है कर अगर स्टेबलाइशन की बात करूं तो स्टेबलाइशन तो बहुत अच्छी कर लेता है तो यह मुझे बहुत ही साही चीज लगी है लेकिन जिटरी नैसे मूव करने में थोड़ी सी वीर्ड लग र अब यहां पर जो हमें चिपसेट एक्जनेस 990 देखने को मिल जाता है और बहुत ही कमाल की बात या फिर में को शॉकिंग बात यह थी कि मेरे को ट्विटर पर ट्वीट आ रहे थे कि जो यह एक्जनेस 990 की मिडरेंड चिपसेट है मेरे को नहीं पता है लोग क्यों बोल र इसकी रीड स्पीड आ रहे थी जो कि काफी अच्छी मानी जाएगी और इस बार जो हमें 1.5 देखने को मिल जाती है ग्रेट फीचर सामें देखने को मिलते है हर एक चीज़ बिल्कुल वेल ऑप्टिमाइज है मैं एप्स लगातार इन में लॉंच कर रहा था इतना एक्सपीरेंस अभी तक का बहुत ही अच्छा है मेरा वैसे केपैसिटी की बात कर तो साढ़े 4,000 इमेज की बैटरी इसके अंदर और अगर मैं चार्जिन टेक्नोलोजी के बारे हम बात कर तो 25 वाट की है तो वह हमें चार्जर बॉक्स में देखने मिल जाता है तो उसकी मज़ाती है आप लोग मुझे कमेंट्स पताना की आपको क्या चीज़ इंप्रेस करें इस फोन के बारे में मैं आप लोग के कमेंट्स पढ़ना चाहूंगा जिससे आगे मेली वीडियो वे मैं और बहतर तरीके साप लोग को इंफॉर्मेशन लेकर आ सकूं और अगर यह व झाल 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 झाल